नमस्कार दोस्तों, सदर्न ब्रेव और वेल्श फायर के बीच जो नेक्स्ट वुमेन दी हंड्रेड का मैच खेला जाएगा वो हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। एक बार फिर से हर सेक्शन के बारे में बात करेंगे यार, बैटिंग सेक्शन से कितने प्लेयर्स लें, क्योंकि आप सबको पता होगा जब से ये जो टेन प्लस वन वाला कॉम्बिनेशन आया है वहाँ पे आप पांच ऑलराउंडर्स भी आसानी से ले सकते हैं और जितने बैट्समैन आपको लेने उतने ले सकते हैं। तो कई बार क्या होता है, लोग थोड़ा एक्स्ट्रा दिमाग लगाते हैं और तीन बैट्समैन जबकि अच्छे हैं इसके बावजूद लोग एक ही बैट्समैन को ट्राई करते हैं। आज के मैच में भी काफ़ी सारे लोग इसी कंफ्यूजन में फंसने वाले हैं कितने बैट्समैन हम रखें, और बॉलिंग सेक्शन से कुछ कमाल के बॉलर्स हैं वो भी आज इग्नोर हो रहे हैं। तो वीडियो आप एंड तक देखना। जो लोग लगातार वीडियो देख रहे हैं उनको पता है यार, जो डिफरेंट प्लेयर मैं आपको पिछले तीन चार पाँच मैचेस से बता रहा हूँ, लास्ट मैच में जरूर वो काम नहीं किया है। बाकी उसके पहले चार पांच मैचेस में हमने जो डिफरेंट प्लेयर ट्राई किया उसने हमें हंड्रेड परसेंट विनिंग्स कराई है। आज के मैच में भी कौन सा डिफरेंट प्लेयर हो सकता है, कैप्टन वाइस कैप्टन हमें कंडीशन के अकॉर्डिंग किसे करने, सब कुछ वीडियो के अंदर डिस्कस होने वाला है। तो वीडियो स्किप मत करना। पसंद आए अगर पहली बार चैनल को देख रहे हो, पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक भी कर देना। चलिए शुरुआत करेंगे यहाँ पे सीधा टेलीग्राम से। टेलीग्राम पे आ जाना, बाकी पिच रिपोर्ट की मैं बात करूँगा। टेलीग्राम पे यार फाइनल जो टीम है ना अपडेट के साथ वो आपको मैं यहाँ पे देता हूँ। और जैसे कि आप देखते हैं जो थंबनेल में मैं डालता हूँ कि कंडीशन के अकॉर्डिंग कैप्टन वाइस कैप्टन किसे करें या कंडीशन के अकॉर्डिंग कौन सा डिफरेंट प्लेयर ट्राई करें, कंडीशन क्या होगी वो टॉस के बाद और ज़्यादा क्लियर होगी। तो फिर जो फाइनल टीम है ना वो मैं कई बार चेंजेस भी कर देता हूँ जो मैं आपको वीडियो में टीम दे रहा हूँ। तो टेलीग्राम चैनल की इंपॉर्टेंस अच्छी खासी है, ज्वाइन कर लेना। बाकी शुरुआत करेंगे सीधा यहाँ पे पिच रिपोर्ट के साथ। सो साउथहैम्पटन में ये मैच खेला जाएगा, सदर्न ब्रेव का ये होम ग्राउंड रहने वाला है। बाकी टीम यार बाहर हो चुकी है और Welsh Fire almost top position पे बनी हुई, तो वेल्श फायर थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है इस मैच के तौर पे। बैटिंग फ्रेंडली सरफेस से सीमर्स और स्पिनर्स दोनों ने बेहतर किया है। बाकी आज के मैच में जैसे मैंने आपको बताया वेल्श फायर लगातार अच्छा कर रही, तो उससे थोड़ा ज़्यादा उम्मीद आप कर सकते हो। एक सौ अड़तालीस एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर है। मेरा मानना है जो भी टीम फर्स्ट बैट करेगी ऑलमोस्ट इतना बना लेगी, क्योंकि सदर्न ब्रेव भले ही पोजीशन में लास्ट पे बनी हुई है, लेकिन जिस टीम के पास खोने को कुछ नहीं होता कई बार वो भी बहुत अच्छा कर जाती है। तो सदर्न ब्रेव से भी मैं उम्मीद कर रहा हूँ बैटिंग तो एटलीस्ट वो भी अच्छी करने वाले हैं आज के मैच में। ठीक है, चलिए लास्ट मैच देख लेते हैं। ट्रेंट रॉकेट ने एक सौ पचपन बनाए थे इसी वेन्यू के ऊपर, सदर्न ब्रेव चेस नहीं कर पाया। सात विकेट पेसर्स, तीन विकेट स्पिनर। उसके पहले बनाए थे सदर्न ब्रेव ने एक सौ चालीस, एक सौ छत्तीस और मैनचेस्टर ने चेस किया, दो विकेट पेसर्स, पांच विकेट स्पिनर। उसके पहले एक सौ इक्यावन सदर्न ब्रेव ने बनाए, लंदन ने चेस किया, चार विकेट पेसर्स, पांच विकेट स्पिनर। तो तीनों मैचेस आप देखो, तीनों मैचेस सदर्न ब्रेव हार गई है पिछले इस वेन्यू के ऊपर, चाहे फर्स्ट बैट की हो चाहे सेकंड बैट की हो। तो थोड़ा सा फेवरेट में वेल्श फायर को आप ले सकते हो, वहाँ से ही आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करें और वहीं के थोड़े ज़्यादा प्लेयर्स रखें। चलिए शुरुआत करेंगे सदर्न ब्रेव की पॉसिबल इलेवन के साथ। तो कुछ इस तरीके की रहेगी। अब यहाँ से आपका फेवरेट जो पॉइंट रहता है कि सर डेथ बॉलर बताओ या कितने बॉलर्स हैं जो पूरे चार ओवर्स करेंगे, वो मैं कवर कर लेता हूँ। तो पहली इनकी बॉलर है लॉरेन बेल, चार ओवर पूरे हैं, हर कंडीशन में चार ओवर पूरे हैं। कीटल को भी चार ओवर पूरे मिलने वाले हैं, दो बॉलर इनको हो गए चार ओवर्स वाले।
तीसरा अगर मैं आपको बताऊं तो यार तीसरा आप कोलेमन को ले सकते हो, कभी कभार एक आध ओवर कट जाता है, बाकी ज़्यादातर तीन से चार ओवर्स कंप्लीट कर रही हैं पिछले कुछ मैचेस तो। और एक मैच में हमने इनको डिफरेंट के तौर पर ट्राई भी किया था और उस मैच में इन्हें इन्होंने हमें विन भी कराया था। तो तीन बॉलर हो गए। चौथा बॉलर आप लेके चल सकते हैं यहाँ पे जॉर्जिया एडम्स, ठीक है, चार ओवर्स वाले नहीं हैं, चार ओवर्स तो ये तीनों के ही हैं। जॉर्जिया एडम्स दो से तीन ओवर्स करती हैं, ट्रायन तीन से चार ओवर्स करती हैं, तो दो बॉलर्स ये हो गई हैं और एक और एक्स्ट्रा बॉलर इनके पास बच रहा है फ्रेया कैम्प, कई बार ये दो ओवर्स के आसपास डालती हैं। तो इनके पास टोटल छः बॉलर्स हैं जिसमें से तीन के बारह ओवर्स कंफर्म है, बाकी ये तीन मिलके बारह डालती हैं। तो कभी कभार फ्रेया कैम्प को थोड़े दो से तीन ज़्यादा ओवर्स मिल जाते हैं अगर अच्छा करती हैं, कभी ट्रायन अपने पूरे चार कर लेती हैं और कभी जॉर्जिया एडम्स, तो इनका कंफर्म नहीं है। बाकी ये छः बॉलिंग ऑप्शन ही सिर्फ इनके पास अवेलेबल हैं। चलिए मंदाना से शुरुआत करें। छब्बीस का एवरेज है, लास्ट मैच में टीम के अंदर रखा था, क्यों रखा था, लगातार तीन मैचेस के अंदर ख़राब किया था और रिसेंट फॉर्म बहुत तगड़ा था। लास्ट मैच में बयालीस किए हैं। अब आज के मैच में यार मैं फिर से बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं करूंगा क्योंकि सामने वाली टीम है वेल्श फायर, पोजीशन में भी टॉप पे बनी हुई है, बॉलिंग सेक्शन भी आप देखोगे वो भी बहुत तगड़ा हो रखा है उनका। जोनासन कई बार शुरुआत में आ जाती है, मैथ्यूज़ भी अच्छी बॉलिंग कर रही है, इसके अलावा भी जो उनके पास बॉलिंग ऑप्शन है बहुत तगड़े हैं। तो स्मृति मंधाना से फिर से मैं बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं कर रहा हूँ। अगर आप ड्रॉप करना चाहते हैं तो कर लें, फिलहाल तो मैंने अपनी टीम के अंदर रखा है, बाकी मेरे पास अगर कोई बेहतर विकल्प होता है टॉस के अकॉर्डिंग तो मैं ड्रॉप कर सकता हूँ। डैनियल what उनतीस का एवरेज, तीन विकेट्स, अच्छा फॉर्म जा रहा है, लगातार रन किए हैं इस वुमेन दी हंड्रेड के अंदर। पिछले मैच में जीरो किया है, आज के मैच में फिर से आप उम्मीद कर सकते हो तीस के आसपास रन करके दे देंगी, मेरी टीम में है। बाउशर की बात करें छब्बीस का एवरेज, मैंने आपको लास्ट मैच में ही बताया था यार, ये ओपन जब से कर रही थी ना मंदाना की, मंदाना नहीं थी शुरुआत में, डैनियल what और बाउशर ओपन कर रही थी, ओपन में अच्छा कर रही थी। वन डाउन जब से मौका मिला है तो वन डाउन में ज़्यादा कुछ खास कर नहीं पाई है, तो यार मैं आज के मैच में फिर से नहीं रख रहा हूँ। जॉर्जिया एडम्स अठारह का इनका एवरेज है, बत्तीस विकेट्स निकाले, अच्छी प्लेयर हैं, बहुत बढ़िया प्लेयर हैं और इस साल यार उतना अच्छा इन्होंने किया नहीं है। बाकी लास्ट ईयर अगर आप देखो ना, दो से तीन विकेट हर मैच में, पच्चीस तीस पैंतीस चालीस रन हर मैच में, मतलब ऑलमोस्ट हर मैच के अंदर ये कैप्टन बनती थी, किसी भी टीम से मैच हो, बहुत बढ़िया ऑलराउंडर थी। लेकिन इस साल इन्होंने अपने साथ थोड़ा सा मजाक किया, कभी दो ओवर्स देती है, कभी अगर टीम जीत रही होती तो ओवर्स ही नहीं आती हैं और कभी बैटिंग में अपने आप को डिमोट कर देती हैं। तो यार इस साल उतनी बेहतर परफॉर्मेंस नहीं रही है। बाकी आज के मैच में अगर इनकी टीम से कोई बेहतर विकल्प आप ढूंढ रहे हो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए तो जॉर्जिया एडम्स एक चॉइस जरूर रहेंगी। बाकी टीम में मैं रख रहा हूँ, कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं कर रहा हूँ। ट्रायन की बात करें तो सोलह का इनका एवरेज है, दस विकेट्स निकाले, रिसेंट फॉर्म आप देखो बढ़िया है। लास्ट मैच में लोगों ने ड्रॉप किया, क्यों किया उसके पहले देखो नौ run zero wicket, नौ रन जीरो विकेट, दो मैचेस खराब थे, तो लास्ट मैच में लोगों ने ड्रॉप ही कर दिया और लास्ट मैच में हमने अपनी टीम के अंदर ट्राई करके बढ़िया विनिंग्स की है। आज के मैच में भी टीम में रखो, कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं। फ्रेया कैम्प के साथ हम नहीं जा रहे हैं, इनका सीजन भी कुछ खास नहीं जा रहा है। बैटिंग थोड़ी इंग्लैंड के लिए अच्छी की थी पिछले कुछ टाइम में, लेकिन यहाँ बैटिंग भी नहीं है और बॉलिंग से भी दो ओवर्स के आसपास, तो बॉलिंग से तो और बेहतर नहीं किया है। डटानी के साथ हम नहीं जा रहे हैं, साउथ बाय भी बेहतर चॉइस नहीं है, सामने वाली टीम के पास दो दो विकेट कीपर है। कीटल को मैं रखना चाहूँगा, फर्स्ट बॉल के अंदर भी सेकंड बॉल के अंदर भी अच्छी प्लेयर है, एक आध विकेट लेके दे देंगे।
लॉरेन बेल लास्ट मैच के अंदर ये भी डिफरेंट हमारी थी, इनकी टीम से मंदाना और लॉरेन बेल दोनों को साथ में रखा था। लॉरेन बेल को लोग क्यों ड्रॉप कर रहे थे, दो मैचेस खराब। मैंने आपसे बोला था यार बेल का जब फॉर्म चलता है ना तो एक विकेट नहीं लेती, फिर वो दो से तीन से चार विकेट लेती है, तो उनको ड्रॉप करना बहुत बड़ा खतरा है। इसके बावजूद लोग ड्रॉप कर गए, कुछ ओपोनेंट्स हमारे ने ड्रॉप किया था और उनको पता है सौ के आसपास पॉइंट्स निकाले। कोलेमन की बात करें, छः सात मैचेस में छः विकेट लगातार विकेट निकाल रही थी। लास्ट मैच में हमने ड्रॉप किया और इन्होंने विकेट नहीं निकाला। उसके पहले मैंने आपको डिफरेंट बताया था। अब आज के मैच में क्या करना चाहिए यार, फर्स्ट बॉल के अंदर रख सकते हो क्योंकि सामने वाली टीम भी फर्स्ट बॉल फर्स्ट बैटिंग में कुछ विकेट्स तो खोएगी, चेजिंग उनकी बहुत बेहतर होती है, तो चेजिंग में आप ड्रॉप करके चल सकते हैं। बाकी फिलहाल मेरी टीम के अंदर ये नहीं है, है ना। चलिए अब वेल्श फायर की पॉसिबल इलेवन देखें तो कुछ इस तरीके की रहेगी। बॉलिंग सेक्शन फटाफट से कवर कर देता हूँ। पहली इनकी मेन बॉलर है मैथ्यूज, पूरे चार ओवर्स इनको देते हैं, बैटिंग भी देते हैं, बॉलिंग भी देते हैं, सबसे ज़्यादा मौका इन्हीं को देती है टीम। जैस जोनासन सेकंड, चार ओवर्स इनके पूरे। अब थर्ड जो इनकी बॉलर है फ्रेया डेविस, चार ओवर्स इनके पूरे। खास बात है कि एक दो ओवर्स इनके डेथ में भी हमेशा रहते हैं। जैस जोनासन और फ्रेया डेविस को आप डेथ के तौर पे इस्तेमाल करती है टीम, तो इनको अपनी टीम के अंदर से मिस मत कर देना, खासकर फर्स्ट बॉलिंग के अंदर। जॉर्जिया डेविस का फॉर्म अच्छा चला है, इनके भी पूरे चार ओवर्स कंप्लीट हो रहे हैं, तो चार बॉलर्स तो इनके पास कंफर्म हो गए। अब जो दो चार ओवर्स और बचे हैं वो यहाँ पे डालती हैं एल्विस दो ओवर्स और लैंगस्टन दो ओवर्स, तो यहाँ से एकदम क्लियर कट है, चार बॉलर सोलह ओवर डालेंगे और ये जो दो बॉलर्स हैं वो चार ओवर्स डालेंगे, ठीक है। डेथ भी मैंने आपको बता दिया। टैमी ब्यूमंट से शुरुआत करें तो छब्बीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म आप देखो खराब जा रहा है, पूरा सीजन ही खराब जा रहा है। इस मैच के अंदर हमने अपनी टीम के अंदर ट्राई किया था। जो लगातार मेरी वीडियोस देख रहे हैं, जो लगातार टेलीग्राम पे बने हैं, उनको पता है यार जिस जिस मैंने डिफरेंट प्लेयर को बताया है ना, खासकर विकेट कीपिंग सेक्शन से, पिछले मैच में विनफील्ड, उसके पहले रेडमाइने को कोई नहीं ट्राई कर रहा था, उसके पहले ब्यूमंट को कोई नहीं ट्राई कर रहा था, अब तो लोग ट्राई कर रहे हैं। तो उस मैच में इन्होंने हमें विन कराया है ये वाले मैच में। लास्ट मैच में मैंने फिर से ड्रॉप करने का आपको बोला था, हालांकि वो मैच मैंने खेला नहीं था। ब्यूमंट को आज के मैच में रख सकते हो, चेजिंग में रखोगे ज़्यादा बेहतर है, चेजिंग में कई बार बेहतर कर जाती है। सोफिया डंकले की बात करें तो चौबीस चौंतीस का एवरेज है, पाँच विकेट्स निकाले। रिसेंट फॉर्म में यार टूर्नामेंट की शुरुआत अच्छी हुई थी, बाकी पिछले कुछ मैचेस में अच्छा नहीं किया है। इनकी टीम से पता है सबसे बेहतर प्लेयर, आ, दो प्लेयर के दम पे टीम यहाँ तक पहुँची है। दो प्लेयर, हाँ कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि मैथ्यूज बैटिंग बॉलिंग दोनों, जय जोनासन बैटिंग बॉलिंग दोनों, इनके दम पे दोनों टीम टॉप पे बनी हुई है। इन्होंने ही आधे से ज़्यादा मैचेस जिताए हुए हैं। हेले मैथ्यूज, तो डंकली का क्या करना है यार, रख सकते हो क्योंकि पिछले दो तीन चार मैचेस ख़राब हैं, तो हो सकता है बड़ी बारी खेल जाए आज के मैच में। हेले मैथ्यूज सत्ताईस का एवरेज, इक्कीस विकेट, टूर्नामेंट की शुरुआत अच्छी नहीं हुई थी, बाकी पिछले कुछ मैचेस में बहुत तगड़ी परफॉर्मेंस की है, विकेट्स भी लिए और बैटिंग भी ऊपर है, तो बैटिंग से भी अच्छा किया है। अब आज के मैच में फिर से कैप्टन या वाइस कैप्टन की चॉइस बेहतर बन रही है। कैप्टन नहीं रखना है तो at least vice captain try कर लेना, क्योंकि मौका बहुत ज़्यादा है भाई, बहुत ज़्यादा है। आप सोचो बॉलिंग से फेल हो गई तो बैटिंग में कई बार तीस पैंतीस चालीस बना देती हैं, तो ड्रॉप तो खैर की नहीं जा सकती, कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहिए। तो ब्राइस की बात करें तो बत्तीस का एवरेज, ये यार बहुत बढ़िया इन्होंने किया है इस साल। लोग शुरुआत में ट्राई नहीं कर रहे थे, पिछले कुछ मैचेस से लोगों ने इनको रखना चालू किया और उसी मैच में एक मैच में हमने ब्यूमंट को रखा था। अब आज के मैच में क्या करना चाहिए, फर्स्ट बैट आ रही है तो ब्राइस को रख लो, क्योंकि बैटिंग मैंने देखी है बहुत स्मूथली रन बनाती है, हड़बड़ाहट नहीं करती। ब्यूमंट कई बार शुरुआत में बहुत अटैकिंग खेलती है तो आउट हो जाती हैं, लेकिन सारा ब्राइस संभल के खेलती है और तीस चालीस रन बीस पच्चीस रन कर जाती हैं। प्लस पॉइंट है, विकेट कीपिंग भी यही करती हैं, तो एक आध दो कैचेस या स्टंपिंग भी इन्हीं के पास आते हैं, तो ज़्यादा बेहतर विकल्प तो ब्राइस है। बाकी ब्यूमंट को मैं चेजिंग में रखना चाहूँगा क्योंकि ब्राइस पे वहाँ पे हो सकता है कम मौका रहे। जैस जोनासन चालीस का एवरेज इनका है, नौ विकेट्स निकाले हैं। ये देखो लगातार लगातार देखो बैटिंग भी की है, बॉलिंग भी की है। और मैथ्यूज़ ने बैटिंग उतनी अच्छी नहीं की है, एक ही मैच में सिर्फ अठहत्तर बनाए, बॉलिंग पिछले दो मैचेस में तीन तीन विकेट मिले हैं। बाकी ओवरऑल अगर देखोगे ना तो जैस जोनासन ने लगातार परफॉर्म किया है। अट्ठाईस रन एक विकेट ऑलराउंड परफॉर्मेंस, तेरह रन दो विकेट ऑलराउंडर, छब्बीस रन दो विकेट, चौदह रन एक विकेट, बत्तीस रन जीरो विकेट, नौ रन तीन विकेट। हर मैच में परफॉर्मेंस इनकी तो आ ही रही है। मैथ्यूज शुरुआत मैचेस खराब रहे थे, तो जोनासन को टीम में रखो। जो लोग हल्का सा रिस्क ले सकते हैं वो जोनासन को कैप्टन कर सकते हैं मैथ्यूज की प्लेस पर। फर्स्ट बॉल आ रही है तो कर दो क्योंकि डेथ में वहाँ ओवर्स मिलेंगे। लेकिन पिछले कुछ मैचेस में क्या हुआ है, मैथ्यूज ने भी विकेट्स निकाल दी, इनको विकेट्स शुरुआत में मिल नहीं रहे थे, लेकिन सामने वाली टीम ही ऐसी फंसी है कि वो विकेट्स देते चली गई है। और आज के मैच में भी कुछ ऐसी ही टीम है जो विकेट्स खोती है, है ना। एल्विस हमारे पास नहीं है, फ्रैंकलिन नहीं है, लैंगस्टन नहीं है, फ्रेया डेविस के साथ मैं जाऊँगा। फर्स्ट बॉल आए चाहे फर्स्ट बॉल में ही रखूँगा, हालांकि सेकंड में भी रख सकते हो, सामने वाली टीम विकेट खोती है जैसे मैंने आपको बताया। बढ़िया चॉइस रहेंगी। शबनम इस्माइल यार बेहतरीन बॉलर है, वर्ल्ड क्लास बॉलर है, लेकिन इनको विकेट कम मिलते हैं क्योंकि सामने वाली टीम इनको टुक टुक करने को देखती है और इनके ओवर्स पूरे निकाल देती है। जॉर्जिया डेविस अच्छा सीजन जा रहा है, एक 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 विकेट तो लगातार ले ही रही है, बाकी विकेटलेस <laughs> पिछले कुछ टाइम में रही नहीं है। आज हो सकता है इनको कम विकेट्स मिले या विकेटलेस रह जाएँ, तो फिलहाल मेरी टीम में नहीं है। बाकी फर्स्ट बॉल आए तो मैं देखूंगा अपनी टीम के अंदर ट्राई करने का। कैप्टन वाइस कैप्टन मैथ्यूज़ और जोनासन दो ही बढ़िया चॉइस है, इनको ही रखो। अब आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो। बाकी मैं आपको सजेस्ट करता हूँ अगर फर्स्ट बॉल आ रही है जैस जोनासन वाली टीम की तो जैस जोनासन को रख सकते हो, क्योंकि डेथ के ओवर्स डालेंगे, दो विकेट के आसपास ले सकती हैं। और सदर्न ब्रेव मुझे लग रहा है आज थोड़ा कम बैक करेगी या तो टफ फाइट देगी, तो कहीं ना कहीं जैस जोनासन की फिर बैटिंग भी आ सकती है फर्स्ट बॉल में। लेकिन फर्स्ट बैट आ रही है तो फिर आप मैथ्यूज़ को रख लो, क्योंकि वहाँ हो सकता है मैथ्यूज़ ऊपर से बहुत बड़ी पारी खेल जाए और जैस जोनासन के पास फिर सेकंड इनिंग का जो डेथ ओवर्स है उसका बेनिफिट नहीं होगा, हो सकता है मैच ना जाए वहाँ तक अगर अच्छा खेल जाए सामने वाली team. Adams, Tryon, Danielle Ward different captain vice captain, fix player देखें ग्रैंड लीग में जितनी भी टीम्स आप क्रिएट करें उनको ड्रॉप मत करना। Danielle Ward, Matthews, Jess Jonassen, Tryon और जॉर्जिया एडम्स, यहाँ से कीटल और बेल को भी रख सकते हो मैक्सिमम टीम के अंदर। बाकी अब हम देख लेते हैं कौन से ट्रम्प प्लेयर्स आज हमारे काम आएंगे। तो बाउचर एक प्लेयर है, डंकली, डेविस और कोलेवर, ये चार प्लेयर्स हैं जो थोड़े से इग्नोर होंगे, ओपोनेंट जरूर इनको ड्रॉप करेगा। तो इनमें से कोई एक या दो प्लेयर जो आपको ठीक लग रहे हैं, मैंने तो बता दिया है, उसके अकॉर्डिंग रख सकते हो। बिग फ्लॉप प्लेयर देखें तो यार फिर से मुझे मंदाना से आज बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं हो रही है, सामने स्ट्रॉन्ग टीम है, कहीं ना कहीं अपना विकेट दे सकती है। अब हम स्मॉल लीग की टीम देखेंगे, उसके पहले वीडियो हेल्पफुल लग रहा है, पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो।
दोस्तों अब हम बात करेंगे हमारी टीम के बारे में। उसके पहले अगर इस टेलीग्राम पे नहीं आए हो तो यार इस टेलीग्राम पे आ जाओ, आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, क्योंकि जो फाइनल टीम होती है ना अपडेट के साथ, फाइनल जो लाइनअप है, जो टॉस है, उसके अकॉर्डिंग वो मैं आपको टेलीग्राम पे देता हूँ। पिछले कुछ मैचेस women matches के बहुत अच्छे गए, वुमेन भी, और जो मैच दी हंड्रेड चल रहा है उसकी टीम भी आपको टेलीग्राम पे मिलती है, उसमें भी हमने वन साइडेड विनिंग्स की है। तो अगर आप अभी तक नहीं ज्वाइन हुए, काफ़ी सारे लोग हो चुके हैं, तो आप ज्वाइन कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, कॉमेंट सेक्शन में भी है। बाकी जो मेंस दी हंड्रेड था उस मैच में भी हमने अच्छी विनिंग्स की है, क्योंकि सऊदी को वाइस कैप्टन किया था। वुमेन वाला लास्ट मैच तो उतना अच्छा नहीं रहा था। हालांकि यार टीम देखो आप, जो मैंने ये टीम आपको टेलीग्राम पे दी थी ना, लास्ट टाइम में मैंने पेबली की जगह ऋचा घोष को ट्राई किया था, और ऐसा नहीं है ऋचा घोष ने पॉइंट्स नहीं निकाले, ऋचा घोष ने साठ के आसपास पॉइंट्स दिए थे और फर्स्ट इनिंग में हम क्लीन स्वीप कर रहे थे। सेकेंड इनिंग में पेबली यार जबरन में दो विकेट उनको मिल गए, क्योंकि पच्चीस बॉलों में बीस रन चाहिए थे, इन्होंने दो ओवर्स डाले और वहाँ पे दो विकेट ले गए। तो ऋचा घोष से दस पॉइंट सिर्फ ज़्यादा हो गए और मेरा उतना अच्छा रिजल्ट नहीं रहा। बाकी जो मैंने आपको टीम दी थी, अगर आप इस मैसेज के साथ नहीं गए होंगे, सिर्फ इस टीम के साथ गए होंगे, तो आपने इस मैच के अंदर भी क्लीन स्वीप किया होगा, जो हमारा सिक्स्थ लगातार क्लीन स्वीप रहा होगा। तो अगर आप अच्छा विन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम पे आ जाओ। बाकी टेन प्लस वन की टीम भी मैं आपको दूंगा आज के मैच में, जो Myfab11 पे हम खेलते हैं, और seven plus four Kubera app पे मैं खेलता हूँ, उसकी टीम भी दूंगा। अगर आप इन दोनों ऐप्स के अंदर खेलना चाहते हो, तगड़ा प्रॉफिट करना चाहते हो, तो यार खेल सकते हो, क्योंकि इनमें कंपटीशन बहुत कम देखने को मिलता है। और इनमें अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख भी सकते हो, वो प्रॉब्लम मैं आपको सॉल्व करा के दूंगा, ठीक है। बाकी किसी ऐप में खेल रहे हो तो यार कई बार ट्रांजैक्शन जो हमारा होता है वो अटक जाता है या विनिंग अमाउंट नहीं मिलता है, तो इन सब प्रॉब्लम से बचना चाहते हो तो इन ऐप्स के अंदर खेल सकते हो। अब मैं शुरुआत करूँगा सीधा टीम के बारे में, और विकेट कीपिंग सेक्शन से बात करें तो विकेट कीपिंग सेक्शन में मेरे पास दो चॉइसेस हैं, सारा ब्राइस एक चॉइस है और ब्यूमंट एक चॉइस है। किसे रखना चाहिए? फिलहाल मैंने सारा ब्राइस को रखा है क्योंकि इनके पास विकेट कीपिंग का प्लस पॉइंट है। बाकी चेजिंग अगर आ रही है तो ब्यूमंट को रखा जा सकता है। लास्ट मैच तो दोनों का ही खराब रहा है। बॉलिंग बैटिंग सेक्शन से बात करें तो डैनियल what, Smriti Mandhana और डंकली, फिलहाल मैंने तीनों को रखा। बाकी कंफर्म नहीं है यार, कंफर्म नहीं है क्योंकि मेरे पास अभी बहुत ज़्यादा चॉइसेस हैं नहीं, इसलिए मैंने इनको रखा है। मेरे पास और बेहतर विकल्प अभी नहीं है। बाकी <laughs> इनमें से दो चॉइसेस ऐसी हैं, डंकली और मंदाना, जिनको आप ड्रॉप कर सकते हो, जो लोग रिस्क ले सकते हैं। मंदाना से मुझे ज़्यादा उम्मीदें नहीं है, डंकली से चलो फिर भी मुझे थोड़ी उम्मीदें हैं क्योंकि इनके पिछले तीन चार मैचेस बहुत बुरी तरीके से ख़राब रहे, ठीक है। चलिए मैं डंकली को रखूँगा, मंदाना को यार आप अपने अकॉर्डिंग देख लो। मंदाना का जो प्रेडिक्शन होता है वो थोड़ा हमेशा सा मुश्किल रहता है क्योंकि बहुत सारे लोग लेके आते हैं और अगर अच्छा चल जाते हैं तो फिर आप कम बैक करना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। बाउचर को ग्रैंड लीग में रखना। और ऑलराउंडर सेक्शन से हमारे पास जैस जोनासन है, मैथ्यूज है, ट्रायन है और जॉर्जिया एडम्स है। <clears throat> चारों के साथ मैं जा रहा हूँ। और क्या चॉइस है? फ्रिया कैंप एक चॉइस है, लेकिन अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। जॉर्जी एल्विस के पास भी कम मौका है तो बेहतर है आप ड्रॉप ही कर लें। बॉलिंग सेक्शन से अगर हम बात करें तो लॉरेन बेल हमारे पास है, कीटल हमारे पास है, फ्रेया डेविस हमारे पास है। अब यहाँ पे एक और विकल्प आपके पास है, दो विकल्प है, ठीक है।
जॉर्जी डेविस की अगर फर्स्ट बॉल है तो इनको रख लो, कोलीमन की अगर फर्स्ट बॉल है तो इनको रख लो। आप किसकी प्लेस पे रखोगे, किसी एक्स्ट्रा बैट्समैन की प्लेस पे रख लो, या डंकली को ड्रॉप कर लो या मंदाना को ड्रॉप कर लो, उनकी किसी एक की प्लेस पे इनको रख लो। फिलहाल मैंने बैट्समैन को प्रेफरेंस दी है इसलिए उनको अपनी टीम के अंदर रखा है। बाकी मैं डंकली या मंदाना में से किसी एक को ड्रॉप कर सकता हूँ कंडीशन के अकॉर्डिंग, इन दोनों में से किसी एक को लेने के उसमें, ठीक है। कैप्टन में कर रहा हूँ मैथ्यूज़ को, वाइस कैप्टन कर रहा हूँ जैस जोनासन को। अब दोनों में देखो पॉइंट्स ऑलमोस्ट बराबर है, सिर्फ पंद्रह से सोलह पॉइंट्स का डिफरेंस है, दोनों बेहतरीन प्लेयर हैं। और बस ये है कि अगर आपने जोनासन को किया, क्योंकि ज़्यादातर लोगों की टीम कई बार सेम आती है, तो अगर आपने जोनासन को कर दिया और मैथ्यूज़ एक आदमी पॉइंट ज़्यादा ले गई तो आप उस मार्जिन से हार भी सकते हो, क्योंकि आप देखो मैथ्यूज़ को सिक्सटी सेवन परसेंट लोग कर रहे हैं, मतलब ओपोनेंट तो आपको इन्हीं को कैप्टन वाइस कैप्टन के साथ मिलना चा मिलने वाला है। तो अगर आप अगर या तो क्लैशेस से बचना चाहते हैं, थोड़ा भी डिफरेंट करना चाहते हैं, तो जोनासन को कर लो, वो भी बढ़िया प्लेयर है, ठीक है। और बैटिंग उसको भी आती है, थ्री डाउन बैटिंग पे वो भी आती है, ज़्यादा पीछे मौका नहीं है, थ्री डाउन, और मैथ्यूज़ वन डाउन ओपन नहीं है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके की हमारी टीम बन रही है जो मैंने आपको बताई है। फाइनल जो टीम रहेगी अपडेट के साथ वो मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा, तो ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में। वीडियो हेल्पफुल लग रहा है, पसंद आ रहा है तो वीडियो पे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.